नगर वासियों को होल्डिंग टेक्स जमा करने के लिए अब नगर परिषद कारियाले का चक्कर काटना नहीं पड़ेगा। लोगों की सहुलियत के लिए नगर परिषद परसासन अब सब्ताह में दो दिन हर वाड में कैम्प लगाएगा। इसके माध्यम से नगर परिषद छेत्र अंतरगत वाडो में बकाया होल्डिंग टेक्स को जमा कराया जाएगा। इस संबन्द में अधिक जनकारी देते हुए नगर परिषद के करेपालक परिकारी प्रेम सरूपम ने बताया कि रोष्टर के तहत नप के द्वारा विसेस कैम्प लगाया जाएगा। ताकि बिभाग को बकाया टेक्स की वसूली समय से हो सके। वहीं टेक्स जमा करने वाले इक्छुक नागरीकों को असानी भी होगी। इसके लिए सभी वाडो में सब्ता हमें दो दिन अब कैम्प लगाया जाएगा। उन्हें बताया कि सब्ता हमें बुद्धवार और सनीवार को यह कैम्प लगेगा। साथ ही उन्हें कहा कि इससे उस वाड में बाकी पड़े होल्डिंग टेक्स की वसूली सुनिश्चित की जाएगी। उन्हें कहा कि इसके लिए लोगों को जागरूप करने के लिए माइक से हर वाड में परचार परसार भी किया जा रहा है। ट्रेड लैसेंस से रिलेटिड अभी हम लोगोंने कैम्प का एक आदेश निकाला है। वाड बाईज कैम्प लगेंगे और सभी से वाड में वैसे जो दुकान है या फिर होल्डिंग टेक्स जिन्होंने जमा नहीं किया है। तो वहाँ से उनको सुबेधा भी हो जाएगी और जानकारी का अगर आभावे तो वहाँ से जाके जानकारी भी ले सकते हैं। तो हम अपने उसे सम्मंदित स्टाफ को एक्सपर्ट को वहाँ रखेंगे और वाड में सभी को जानकारी भी मिलेगे और आसानी पूर्बा भोलो टेक्स ले भी सकते हैं।